फर्सबाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकॉन को दबाए इस खबर की ये प्रायोजक है ओर्चिट फोर्ड शोरूम एनेच 58 परतापूर बाइपास मेरट नमस्कार आप देखरें फर्सबाइट बाट टेवी सडक टू अभी रिलीज नहीं हुई है उसका ट्रेलर ही सामने आया है यह पहला ऐसा ट्रेलर है जिसने डिसलाइक के सभी पिछले रिकॉर्ड तोड़ दी है यानि एक दसमलो एक करोड फिल्म 26 अगस्त को रिलीज होनी प् पर राज करने के लिए बठा दिया था और अब यह आलम है कि नापसंद के सभी रिकॉर्ड द्रस्त कर दिये हैं इसका कितना और किसको फायदार होगा यह तो वक्त ही बताएगा लेकिन दर्शकों ने एक बार फिर से साबित कर दिया है कि नेपोटिजम अब नहीं चलेगा सुसान सिंग की मौत के बाद छिड़ी बहस का ही यह असर है कि जिसने बड़े बड़े स्टार को सोचने मुद्रा में लाख़डा किया फिल्मी कलाकारों का यह एक बुरा दौर भी कहा जा सकता है सुसान सिंग राजबूत की मौत ने फिल्म इंडस्टी को दो फार कर दिया है एक बड़ा वर्ग वह है जो इस बात की वकालत कर रहा है कि इंडस्टी में नेपोटिजम के कारां उन कलाकरों को काम नहीं दिया जाता जिन से इस्थापित कलाकरों को खत्रा उत्पन होता पाजबूत की मौत के मामले में रोजाना ही नए खुलासे सामने आ रहे हैं इन खुलासों के बीच ही आलिया भट आदित्ते राय कपूर संजेद दत्वे पूजा भट स्टारर फिल्म सलक टू का ट्रेलर रिलीज हो गया नेपोटिजम को लेकर सिर्फ फिल्म इंडस्टी म में ही गुस्सा नहीं है दर्शक भी इससे नाराज है इसका साफ संकेत साड़क टू को छे दिन में मिले सरवादिक 1.1 करोड डिसलाइक है अब तक इसे 5.9 करोड लोग देख चुके हैं 6.3 लाख लोगों ने पसंद किया है जबकि 1.1 करोड लोगों ने ना पसंद वहीं सा अपने समय देने और इसे ट्रेंडिक बनाए रखने के लिए भी मुझे दोनों को हिश्रे देना होगा आपकी विशिज के लिए धन्यवाद इस खबर में आज इतना ही आप देखतरी है फास्ट बाइट डॉन टिवे नमस्कार